नमस्कार दोस्तों, desire Admission Consultancy में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि maharashtra state ayush का जो mopup round होने वाला है उसमें safe S M L for B M S and B H M S क्या है। उसी के साथ हम बात करेंगे कि आपको कितने एस एम एल तक सीट मिल सकती है। तो दोस्तों, ये एक सिर्फ एनालिसिस है, एक्चुअल एस एम एल अलग भी हो सकता है। इसके साथ अगर आपको सीट नहीं मिली तो क्या कर सकते हैं, इसके बारे में भी हम लास्ट में इंफॉर्मेशन देने वाले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर हम ओपन कैटेगरी की बात करें तो ओपन कैटेगरी के लिए 18,500 एस एम एल है आपका, तो आपको एक बी एम एस की मॉपअप फर्स्ट में सीट मिल सकती है। यानी कि ये एस एम एल एक सिर्फ प्रिडिक्शन वाला एस एम एल है, इससे अलग भी हो सकता है। अगर ओ बी सी कैटेगरी की बात करें तो ओ बी सी कैटेगरी के लिए आपका एस एम एल 18,600 तक है, तो आपको सीट मिलने के चांसेस है। ये एस एम एल ज़्यादा भी हो सकता है या कम भी हो सकता है, ये सिर्फ एक प्रिडिक्शन है कि इतने एस एम एल तक आपको एक बी एम एस की सीट मिल सकती है। एस एम एल मतलब स्टेट मेरिट लिस्ट नंबर। अब आप स्टेट मेरिट लिस्ट नंबर कहाँ चेक कर सकते हैं? रजिस्ट्रेशन के बाद maharashtra state ने एक एस एम एल लिस्ट पब्लिश की थी, वहाँ पर आप स्टेट मेरिट लिस्ट नंबर देख सकते हैं, या जो mopup round सेकेंड की या सिलेक्शन लिस्ट सेकेंड राउंड टू की जो भी लिस्ट आई थी उसमें भी आपका एस एम एल मेंशन किया गया था, तो आप उसमें भी अपना एस एम एल देख सकते हो। तो इस तरह से अगर एस सी कैटेगरी की बात करें तो एस सी कैटेगरी के लिए जो स्टेट मेरिट लिस्ट नंबर है वो 19,200 तक जा सकता है। अभी बहुत ज़्यादा चांसेस है कि इससे आगे भी जाए, क्योंकि अभी तक जो maharashtra state के 650 सीट्स, लगभग 10 से 12 कॉलेजेस की सीट्स अभी भी अलॉट नहीं हुई है, अभी भी उनमें इंस्पेक्शन चालू है चालू है। अगर उनमें री इंस्पेक्शन होता है तो आपको वो सीट ज़रूर अलॉट हो सकती है। तो एस सी कैटेगरी के लिए जो safe एस एम एल है वो 19,200 तक दिया गया है, ऐसे हमारे टीम मेंबर्स का कहना है। अगर उसके बाद अगर हम एस टी कैटेगरी की बात करें तो दोस्तों एस टी कैटेगरी का cutoff बहुत ही कम जाता है। अभी एस सी कैटेगरी का cutoff कितना जा सकता है इससे के बारे में भी हमने बताया था कि एस टी कैटेगरी का cutoff वो बहुत कम जाता है, इसलिए अगर आपका एस टी कैटेगरी है और एस टी कैटेगरी का जो एस एम एल है वो 31,500 तक जा सकता है। मतलब अगर आपका S M L state merit list number 31,500 के आसपास है तो आपको एक बी एम एस की सीट अलॉट हो सकती है। अभी आपको जैसे कि चॉइस फिलिंग करते समय सारे बी एम एस के कॉलेजेस डालने, अगर आपका एस एम एल कम है, और उसके नीचे आप चाहे तो अगर आपको रिस्क नहीं लेना है तो bhms के कॉलेजेस भी डाल सकते हो। अगर आपने maharashtra state के जितने 82, 83 कॉलेजेस bams के, अगर उतने सारे के सारे कॉलेजेस डाले तो आपको इस कैटेगरी के तक मिल सकता है। अगर वीजे कैटेगरी की बात करें तो आपका एस एम एल थाउजेंड तक है तो आपको एक bms की मेरिट की सीट मिल सकती है और 85% का cutoff कम जाता है। अभी जैसे कि आपको पता था maharashtra state 15% ए आई क्यू के दो राउंड हो चुके थे। अभी दो राउंड के बाद जो भी सीट्स बचने वाली है वो स्टेट को सरेंडर होने वाली है और जिन भी स्टूडेंट को 85% में भी सीट अलॉट हो गई थी एंड 15% में भी सीट अलॉट हो गई थी, अभी वो उन वो एक सीट जो वेकेंट हो जाएगी वो भी सीट स्टेट को सरेंडर हो जाएंगी। इसके अलावा जो 650 सीट्स है उनको भी परमिशन मिल जाएगी एंड वो भी सीट्स जो ज़रूर मॉपअप फर्स्ट में अलॉट हो जाएंगी। तो बहुत ज़्यादा सीट्स बढ़ने वाली है। ये एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है आपके लिए कि जो cutoff है वो बहुत कम जा सकता है। अभी एन टी वन कैटेगरी की बात करें तो एन टी वन कैटेगरी के लिए जो safe sml है, स्टेट मेरिट लिस्ट नंबर है 19,100 है, यानी कि ये एक प्रिडिक्शन है कि आपका जो एन टी वन कैटेगरी के लिए जो स्टेट मेरिट लिस्ट नंबर है वो 19,100 तक जा सकता है। अभी इससे आगे भी जा सकता है या पीछे भी जा सकता है, पर ये एक अंदाज़ा है कि इधर तक जा सकता है क्योंकि बहुत ज़्यादा सीट्स अभी भी maharashtra state में वैकेंट है। अभी कितने सीट्स maharashtra state में वैकेंट है इसके बारे में हम वीडियो जल्दी बनाने वाले हैं, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। हम लास्ट में ये भी बताएंगे कि अगर आपको मॉपअप फर्स्ट तक सीट अलॉट नहीं होती है तो आपके पास क्या ऑप्शन है कि आपको एक सिर्फ फीस के बेसिस पर bams मिल सकता है एंड यकीन मानिए आपको 101% bams मिल सकता है क्योंकि लास्ट ईयर के स्टूडेंट को इस स्कोर पर ज़रूर bams मिल गया था। अगर आपका स्कोर 300 से भी कम है या 305, 310 है तो आपको bams की सीट ज़रूर अलॉट हो सकती है। जैसे कि हमने एन टी टू कैटेगरी के बारे में बताया, एन टी टू कैटेगरी का sml है वो 19,000 तक आ सकता है। अगर आपका sml 19,000 है तो आपको एन टी टू कैटेगरी से सीट मिल सकती है। अगर आपका स्कोर या आपकी कैटेगरी एन टी थ्री है एंड आपका स्टेट मेरिट लिस्ट नंबर 18,900 है तो आपको एक बेहतर bams कॉलेज मिल सकता है। पर इसके लिए भी आपको क्या करना है, maharashtra state के जितने भी bams कॉलेजेस है आपको सारे के सारे कॉलेजेस फिल करने हैं। अभी जैसे maharashtra state में 82, 83 कॉलेजेस bams के हैं, अभी वो सारे कॉलेजेस अगर आप फिल करेंगे तो आपको कोई ना कोई bams का कॉलेज अलॉट हो ही जाएगा अगर आपका कैटेगरी इसके आसपास है। अभी बात करेंगे bhms के एक्सपेक्टेड sml के बारे में और उसके बाद बात करेंगे कि bams bhms की सीट आपको स्पॉट इंस्टीट्यूशनल या सिर्फ फीस के बेसिस पर कैसे मिल सकती है। तो bhms का जो ओपन का sml है वो 31,500 के आसपास जा सकता है। अभी sml ये एक्यूरेट नहीं है, इसके आगे या पीछे भी जा सकता है। याद रखिए कि इसके आगे या पीछे भी आपका sml जा सकता है। अगर ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो ओबीसी कैटेगरी के लिए जो sml है वो जा सकता है। अगर मॉपअप फर्स्ट के बाद मॉपअप सेकंड हुआ तो मॉपअप सेकंड में और भी कम एस एम एल ज़रूर जाएगा। अभी मॉपअप सेकंड होगा या नहीं ये भी हम आपको ज़रूर बताएंगे। और जो मॉपअप फर्स्ट है वो टेंथ जनवरी से पहले ज़रूर होगा, सेवेंथ या एट्थ जनवरी के आसपास मॉपअप फर्स्ट हो सकता है। अगर वीजे कैटेगरी की बात करें तो वीजे कैटेगरी के लिए जो safe S M L है वो है थर्टी वन थाउजेंड, यानी कि आपकी कैटेगरी वीजे है एंड आपका state merit list number thirty one thousand के आसपास है तो आपको bhms की सीट मिल सकती है। और अगर आपने पूरे के पूरे सारे bhms colleges fill up किए होंगे जो कि फिफ्टी नाइन है तो आपको ज़रूर मिल सकती है सीट। एन टी वन कैटेगरी की बात करें तो अगर आपका स्टेट मेरिट लिस्ट नंबर या S M L thirty two thousand थे तो आपको एक bhms की सीट अलॉट हो सकती है, वो भी कम स्कोर पर। तो दोस्तों अगर आपको थर्टी टू के थाउजेंड के आसपास भी आपका एस एम एल है, thirty two thousand five hundred, thirty three thousand तक भी, तो आपको एक एन टी वन कैटेगरी की सीट ज़रूर मिल सकती है bhms की। अगर एन टी टू कैटेगरी की बात करें तो एन टी टू कैटेगरी का जो एस एम एल है थर्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड तक जा सकता है। अगर state merit list number N T two category के लिए थर्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड तक जा सकता है। तो जो हमने आपको बताया पर उसमें एक बात है कि आपको हम मैं बार बार बता रहा हूँ, आपको सारे के सारे bhms कॉलेज डालने थे। इस बार सबसे कम जो bhms का cutoff गया था वो श्रद्धा होम्योपैथिक कॉलेज वाशिम में, वाशिम में ये होम्योपैथिक कॉलेज है उसका cutoff गया था। जो सारे कैटेगरीज के लिए इसी कॉलेज का cutoff सबसे लो गया था। तो आपको सारे कॉलेजेस डालने, आपको एक bhms की सीट ज़रूर मिल सकती है। और आप जस्ट क्वालिफाइड है तो आपको क्या करना है, मैनेजमेंट इंस्टीट्यूशनल से भी आप फॉर्म भर सकते हो, उसमें ज़्यादा फीस होती है पर आपको सीट मिलने के चांसेस है। अगर आपको कोई दिक्कत है तो हमें nine seven three zero eight nine eight nine six zero पर ज़रूर मैसेज कीजिए, हम आपकी हेल्प करेंगे। अगर एस सी कैटेगरी के एस एम एल की बात करें तो एस सी कैटेगरी का जो एस एम एल है थर्टी टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड तक जा सकता है। जो स्टेट मेरिट लिस्ट नंबर बताया हमने एस सी कैटेगरी के लिए थर्टी टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड तक एस सी कैटेगरी का एस एम एल जा सकता है। अभी जैसे कि आपको पता है एस सी एंड एस टी का cutoff थोड़ा कम जाता है, पर एस सी कैटेगरी से भी आपको सीट मिल सकती है with scholarship and all other benefits. बस आपको सारे के सारे जो फिफ्टी नाइन bhms के कॉलेजेस है एंड एटी थ्री bams के कॉलेजेस है वो आपको फिलअप करने हैं। अभी एस टी कैटेगरी की बात करें तो एस टी कैटेगरी का cutoff सबसे कम जाता है। अभी S T category cutoff जा सकता है थर्टी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड तक, जो एस एम एल है, S M L thirty nine thousand six hundred तक। तो दोस्तों जैसे कि हमने बताया कि आपको bams and bhms का इतने एस एम एल तक cutoff नीचे आ सकता है या रैंक तक आ सकता है। अगर क्या आपको अगर ये सीट नहीं मिली, मॉपअप फर्स्ट राउंड में आपको सीट नहीं मिली, तो आपको क्या करना है, आपको अगर मॉपअप राउंड फर्स्ट में सीट अलॉट नहीं होती है bams एंड bhms की, तो आप अभी हम मुझे व्हाट्सअप पर मैसेज डाल दीजिए nine seven three zero eight nine eight nine six zero पर स्पॉट इंस्टीट्यूशनल इंटरेस्टेड, ठीक है, हम आपको अपने ग्रुप में ऐड कर देंगे। हमारे रजिस्ट्रेशन चार्जेस थ्री थाउजेंड रुपीज़ है और आपकी सारी स्पॉट इंस्टीट्यूशनल राउंड की प्रोसेस हम कंडक्ट करवाएंगे। हमारी मदद से आपको एक डेफिनेटली अच्छा से अच्छा bams और bhms कॉलेज अलॉट हो सकता है। हम पाँच से छः सालों से bams and bhms, MBBS abroad सारे जो कोर्सेस है स्पॉट इंस्टीट्यूशनल राउंड के एडमिशन से, स्ट्रे वैकेंसी राउंड के एडमिशन से करवा रहे हैं। आपको हम गारंटी तो नहीं दे सकते, पर मोस्ट प्रोबेबिलिटी 95% आपको एडमिशन दिलाने की गारंटी हम लेते हैं कि आपको bams एंड bhms में 95% तक एडमिशन मिल सकता है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हमें व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए 9730898960 पर। उसमें आपका स्कोर, कैटेगरी, नेम एंड किस कोर्स में इंटरेस्टेड है आप, bams है bhms में एंड स्पॉट में इंस्टीट्यूशनल राउंड आपको खेलना है, ऐसे हमें व्हाट्सएप पर मैसेज डालिए, हम आपको अपने ब्रॉडकास्ट या व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करेंगे और आपको बताया जाएगा कि आपको क्या करना है। तो इसके चार्जेस हमारे थ्री थाउजेंड रुपीज़ है और आपको पूरी इंस्टीट्यूशनल स्पॉट राउंड की डिटेल गाइड किया जाएगा। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you for watching our video.